एक नए वीडियो में आप सबका स्वागत है। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि हर इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे। काफ़ी लंबे वक्त के बाद छत्तीसगढ़ शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 की इंफॉर्मेशन यहाँ पे cg vyapam के द्वारा जारी कर दी गई है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन की इंफॉर्मेशन इस वीडियो में आपको प्रोवाइड की गई है। बने रहें पूरे वीडियो के साथ। यहाँ पे आप नोटिफिकेशन देख पा रहे होंगे, कार्यालय छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल रायपुर के द्वारा प्रेस विज्ञापित किया गया है। ठीक है, आप सभी को पता था कि tet 2020 के बाद से अभी तक कंडक्ट नहीं कराए थे। यहाँ पे 22 मार्च 2020 को आपका जो tet का एग्ज़ाम है वो कंडक्ट होने थे। ठीक है, लेकिन कोविड 19 के कारण जो एग्ज़ाम है वो रद्द किए गए। उसके बाद से आज तक जो है आपका cg tet 2020 का न एग्ज़ाम हुआ और न ही जो नई फॉर्म है वो अप्लाई हुए। ठीक है, यहाँ पे व्यापम के द्वारा एक अच्छी मौका दिया जा रहा है। फिर से एक बार जो लिंक है cg tet का 2020 के लिए उसको ओपन किया जा रहा है। यहाँ पे यदि आपने पूर्व में पहले 2020 में फॉर्म अप्लाई किया था तो आपको पुनः आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है, किंतु यदि आप नए हैं, फ्रेश कैंडिडेट हैं और अभी तक जो 2020 में आई थी tet उसमें अप्लाई नहीं किया है, किसी कारणवश से आप नहीं कर पाए हैं, तो आप यहाँ पे फिर से पुनः tet के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं जो यहाँ पे डेट दिए गए हैं। आपका जो एग्ज़ाम होगा अभी cg tet 2020 से लेकर के 2021 के कैंडिडेट के लिए यहाँ पे 9 जनवरी 2022 दिन रविवार के दिन आपका जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट कराए जाएंगे। यहाँ पे जो डेट दी गई है वो संभावित है, यानी कि किसी कारणवश से यदि उस दिन कुछ होता है तो जो परीक्षाएं हैं वो चेंज भी की जा सकती है। ठीक है, यहाँ पे जो परीक्षा का समय होगा आपका वो दो पालियों में आयोजित होगा, एक क्लास वन टू फाइव के लिए और एक क्लास सिक्स टू एट के लिए। ठीक है, यहाँ पे टाइमिंग जो रहेगी वो क्लास वन टू फाइव का साढ़े नौ बजे से बारह बज के पंद्रह मिनट तक रहेगा और जो क्लास सिक्स टू एट के लिए अप्लाई करते हैं तो उनके लिए दोपहर दो बजे से चार बज के पैंतालीस मिनट तक जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट होंगे 9 जनवरी 2022 को, यदि कंडक्ट कराए जाते हैं तो। ठीक है, अब बात करते हैं जो आपको ऑनलाइन अप्लाई का है। ठीक है, यहाँ पे नोटिफिकेशन पे आप देख सकते हैं जो पोर्टल ओपन होगा वो पंद्रह बारह दो हज़ार इक्कीस से, यानी कि आज से जो पोर्टल है वो ओपन हो चुके हैं और ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की जो अंतिम तिथि है वो 19 दिसंबर 2021 रविवार तक है। रात्रि 12 बजे तक आप जो आवेदन है वो अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, और किसी तरह से सर्वर से बचने के लिए, जो सर्वर प्रॉब्लम्स आती है उससे बचने के लिए आप कोशिश करें कि जल्द से जल्द जो फॉर्म है वो अप्लाई कर सकें। ठीक है, यदि आपके फॉर्म में किसी भी तरह की कोई मिस्टेक हो चुका है तो उसको आप करेक्शन भी कर सकते हैं। 20 तारीख से लेकर के 21 दिसंबर 2021 तक जो ऑनलाइन करेक्शन की डेट है वो यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। जो लिंक है ऑनलाइन करेक्शन का वो 20 से 21 तक ओपन रहेंगे। यदि आपका पहले 2020 में भी अप्लाई किया था और उस वक्त भी आप में कोई मिस्टेक हुआ होगा तो यहाँ पे आप करेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। एक बात और याद रखें कि यदि आपने पूर्व में आवेदन किया है तो आपको यहाँ पे पुनः आवेदन की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। और एक चीज़ यहाँ पे व्यापम के द्वारा और नई नोटिस जारी की गई है कि यदि आप पूर्व में यानी कि 2020 में आवेदन किया है, ठीक है, और आप अभी एग्ज़ाम नहीं देना चाहते हैं, परीक्षा में सम्मिलित नहीं होना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपने जो आवेदन फीस पे किया था उसको यहाँ पे व्यापम के द्वारा पुनः आपको रिफंड भी किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन नोट करके दिया है कि जो अभ्यर्थी पूर्व में आवेदन किए हैं लेकिन परीक्षा में आप यदि सम्मिलित नहीं होना चाहते हैं तो उन्हें परीक्षा शुल्क वापसी की सुविधा दी जाएगी, ठीक है। यहाँ पे इस तरह से व्यापम के द्वारा नोटिफिकेशन जारी की गई है। आगे हम आपको cg tet 2020 से लेकर के 21 की जो सिलेबस है, नई सिलेबस, उसकी इन्फॉर्मेशन आपको अपने वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहें और नए हैं, पहली बार आए हमारे चैनल में, तो इस तरह से और नई इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि जो भी नई अपडेट आती है वो आपको प्राप्त होती रहे।